हेलो फ्रेंड्स, आपका अपना YouTube channel the Sandesh institute में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मैं हूं Sarvesh श्रीवास्तव और आज जो है हम MS Excel के कुछ शॉर्टकट की के बारे में आज हम आपको बताएंगे। ये जो है इसका सेकेंड वीडियो है और इस वीडियो में जो है पूरे शॉर्टकट की हम आ, कवर कर लेंगे। तो चलिए हम देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे कंट्रोल प्लस नाइन, ठीक है, यानी कि कंट्रोल प्लस हम लोग जो है नाइन का हम लोग यूज करते हैं तो ये हाइड रो होगा, ठीक है। हाइड रो मीन्स रो को हम लोग उसको हिडन कर सकते हैं, यानी कि एक्सेल का जो वर्कशीट होता है उस वर्कशीट में क्या होता है कि रो और कॉलम दिए गए होते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको हम कुछ बना देते हैं, देखिए देखिए इस तरह का सीट होता है। एक्सेल में कितने सीट होते हैं पता है ना, तीन सीट होता है डिफॉल्ट आपका, ठीक है। और भी यदि आपको सीट इंसर्ट करना होता है तो हम लोग सीट इंसर्ट कर सकते हैं, लेकिन डिफॉल्ट तीन ही सीट होता है। तो इस तरह का ये जो सीट यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे कि ये यहाँ पर नंबर शो होता है, वन है, टू है, थ्री है एंड फोर है। यहाँ पर ए, बी, सी और डी आपका, इसको हम A column, B column, C column, D column इसको हम लोग बोलते हैं। और ये फर्स्ट रो है, सेकेंड रो है, थर्ड है, फोर्थ है आपका। अर्थात इसको हम लोग रो लेवल बोलते हैं, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, कॉलम लेवल बोलते हैं। यदि मान लीजिए हमें जो है बी कॉलम, बी को हमें क्या करना है, हाइड करना है, मीन्स रो को हाइड करना है। रो को हाइड मीन्स आपका जैसे सेकेंड वाला रो को हमें हाइड करना होगा तो सेकेंड में सेल पॉइंटर होना चाहिए, से, सेकेंड वाले रो में सेल पॉइंटर रहेगा तभी आपका वो हाइड हो पाएगा, ठीक है। यानी कि जैसे आपका सेल पॉइंटर यहाँ हो सकता है, यहाँ हो सकता है, यानी कि इस रो में कहीं ना कहीं आपका सेल पॉइंटर होना चाहिए। तो आप कंट्रोल के साथ आप नाइन का यूज करते हैं तो ये रो जो है हिडन हो जाएगा, मीन्स वन के बाद डायरेक्ट थ्री दिखाएगा, फोर दिखाएगा, टू आपका हाइड हो जाएगा। इसके बाद कॉलम को हाइड करना होगा तो क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ जीरो प्रेस करेंगे, कंट्रोल के साथ जीरो प्रेस करेंगे। जैसे ए कॉलम या बी कॉलम को आपको हाइड करना है तो बी कॉलम में अपना सेल पॉइंटर रखना होगा। इसके बाद कंट्रोल के साथ हम जी जीरो यूज करेंगे तो ये आपका बी कॉलम क्या होगा, ये हाइड हो जाएगा। मीन्स जिस कॉलम को आपको हाइड करना होगा आप उसमें सेल पॉइंटर आप रखेंगे, सिंपली रूप से उसको हम हाइड कर पाएंगे। इसके बाद जो है देखेंगे कंट्रोल के साथ शिफ्ट और सी प्रेस करेंगे तो ये जो अभी आपने यहाँ पर रो को हमने हाइड किया था उसको हम लोग वापस ला सकते हैं, अनहाइड कर सकते हैं। अनहाइड करने के लिए कंट्रोल शिफ्ट के साथ सी हम लोग प्रेस करेंगे, जो अभी रो को हमने हाइड किया हुआ था उसको वापस लाने के लिए हम जो है अनहाइड रो हम लोग यूज करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे अभी जो है कॉलम को हाइड किया गया है, इसको वापस लाना होगा तो कंट्रोल के साथ शिफ्ट प्लस ये देखेंगे ये ब्रैकेट बनाया गया है। जैसे ब्रैकेट आप देखेंगे ना, ये ये छोटा कोष्टक होता है ये, तो ये जो जो राइट साइड में आपको दिया गया है वो यहाँ पर आप यूज करेंगे। कंट्रोल शिफ्ट के साथ जो है ब्रैकेट ऑप्शन यूज करेंगे, ब्रैकेट जो छोटा कोष्टक होता है जो राइट साइड वाला, उसका आप यूज करेंगे तो कॉलम जो हाइड था वो अनहाइड हो जाएगा, वो वापस हो जाएगा। इसके बाद जो है नंबर आता है आल्ट के साथ आल्ट प्रेस करेंगे या F10 press करेंगे, आल्ट प्रेस करेंगे या तो F10 press करेंगे तो active the menu. Active menu का मतलब होता है कि जैसे मेनू एक्सेल में होता है file, edit, view, insert, format, tools, table, ये सब आपके उसमें क्या है एक्सेल का जो मेनू होता है तो वो मेनू एक्टिव हो जाता है। तो मेनू एक्टिव होने का मतलब है जैसे ये फाइल है, है ना, या ये एडिट है, तो ये इसके नीचे अंडरलाइन हो जाएगा। ध्यान देंगे, जैसे एफ के नीचे अंडरलाइन हो जाएगा, ई के नीचे अंडरलाइन हो जाएगा, यानी कि अंडरलाइन का मतलब होता है कि उसका शॉर्टकट होता है। जैसे मान लीजिए फाइल मेनू आपको ओपन करना होता है तो आल्ट के साथ आप आ, वो लेटर प्रेस करते हैं जिसके नीचे अंडरलाइन रहता है, अर्थात आल्ट के साथ एफ प्रेस करते हैं तो फाइल मेनू ओपन होता है। तो ये जिसके नीचे आपका वो अंडरलाइन आपका डिस्प्ले होता है, इसका मतलब होगा कि वो एक्टिव सेल कंडीशन में है आपका, यानी सेल क्या है वो एक्टिव है, ठीक है। तो एक्टिव सेल करने के लिए या तो आप F10 press करिएगा या तो आल्ट प्रेस करिएगा, तो वो आ, क्या होगा, मेनू एक्टिव हो जाएगा। इसके बाद जो है कंट्रोल के साथ टैब यूज करेंगे। कंट्रोल के साथ हम जब टैब बटन प्रेस करते हैं तो move between two or more open files, यानी कि आप यदि एक या एक से अधिक फाइल आपने ओपन किया हुआ है और उस फाइल पर आप जाना चाहते हैं तो हम लोग कंट्रोल के साथ टैब बटन प्रेस करके आप एक फाइल से दूसरे फाइल पर आप वहां पर जा सकते हैं। इसके बाद नंबर आता है आल्ट प्लस इक्वल का, यानी कि आल्ट प्लस इक्वल आप यूज करेंगे तो create formula to sum of all above cells, यानी कि जो आपने रो में या कॉलम में जैसे भी आपने जो नंबर लिखा हुआ है उस नंबर्स को आपको क्या करना है, सम करना है, आपको ऐड करना है। तो आप क्या करेंगे, आल्ट के साथ इक्वल बटन आप प्रेस करेंगे तो वो फार्मूला एक्टिव हो जाएगा सम करने के लिए। जो फार्मूला होगा वो सम करने के लिए क्या होगा, वो एक्टिव कंडीशन में हो जाएगा। तो हम यहाँ पर इसको यूज कर लेंगे। इसके बाद नंबर आता है कंट्रोल के साथ शिफ्ट प्लस हाइफनेशन मार्क है, यहाँ पर देखेंगे control shift plus hyphenation mark है। ये क्या होगा कि कामा की स्टाइल को वो एक्टिव करेगा।
Format number in comma format, यानी कहने का मतलब है कि जो नंबर आप लिखेंगे वो कामा स्टाइल में कन्वर्ट हो जाएगा। कामा कैसे होगा उसका आपको एग्जांपल के रूप में हम आपको दिखा देते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपने यहाँ पर 50 लिखा हुआ है, है ना, जब आप 50 ये लिखे हैं तो ये 50 क्या है, एक नॉर्मल है, नॉर्मल नंबर है, तो आप इसको कंट्रोल शिफ्ट के साथ हाइफनेशन यूज करेंगे तो ये कामा फॉर्मेट में कैसे कन्वर्ट होगा देखेंगे, ये कामा ऐसे हो जाएगा 50.00। ये क्या है, ये कामा स्टाइल है। कामा मतलब ये नहीं होगा कि वो कामा लगाना है वहां पर, यानी कि जो आपने नंबर लिखा है उस नंबर को आपको कामा स्टाइल में आपको लेना है, तो कंट्रोल शिफ्ट और हाइफनेशन मार्क आप यूज करेंगे तो इस तरह से कामा स्टाइल में वो कन्वर्ट हो जाएगा। इसके बाद नंबर आता है आपका कंट्रोल शिफ्ट और at the rate sorry pi का सिंबल है आपका। कंट्रोल शिफ्ट और पाई का सिंबल में करेंसी फॉर्मेट, यानी कि जो फॉर्मेट आप यूज कर रहे हैं करेंसी फॉर्मेट में आपको यदि इसको लेना होगा, जैसे मान लीजिए 50 को ही करेंसी फॉर्मेट में लेना है तो यहाँ पर देखेंगे ये ऐसे सिंबल बनेगा और 50.00 आपका ये क्या हुआ, ये करेंसी स्टाइल है आपको उसकी जो है। तो करेंसी स्टाइल में किसी भी नंबर्स को आपको करना होगा तो आप ऐसे कर सकते हैं। अब इसके बाद नंबर आता है कंट्रोल शिफ्ट के साथ परसेंटेज का सिंबल आप यूज करेंगे। कंट्रोल के कंट्रोल शिफ्ट और परसेंटेज का हम सिंबल यूज करेंगे तो ये परसेंटेज फॉर्मेट में आएगा। यानी कि परसेंटेज फॉर्मेट का मतलब ये होगा कि जैसे मान लीजिए किसी भी नंबर्स का, जैसे आपका ये टेन परसेंट दिखा रहा है ये, है ना, तो टेन परसेंट उसको निकाल सकते हैं, ट्वेंटी परसेंट निकाल सकते हैं, फिफ्टी परसेंट निकाल सकते हैं, यानी कि जो परसेंटेज आपको यदि निकालना होता है तो हम लोग जो परसेंटेज स्टाइल में उसको आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो उसके लिए आप कंट्रोल शिफ्ट और आ, उसको जो है परसेंटेज का सिंबल आप यूज कर सकते हैं। इसके बाद नंबर आता है आपका कंट्रोल शिफ्ट और एट द रेट का सिंबल, इसको हम एट द रेट का हम सिंबल बोलते हैं। टाइम फॉर्मेट, यानी कि टाइम के फॉर्मेट को आपको इंसर्ट करना होगा, टाइम के फॉर्मेट को आपको चेंजेस करना होता है, तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ एट द रेट का सिंबल यूज करेंगे तो टाइम फॉर्मेट हम लोग चेंज कर सकते हैं। इसके बाद नंबर आता है कंट्रोल के साथ स्पेस बटन प्रेस करेंगे। कंट्रोल के साथ स्पेस बटन जब आप प्रेस करेंगे तो सेलेक्ट इंटायर कॉलम, यानी कि यदि कोई कॉलम को क्या करना होगा, यदि आपको सेलेक्ट करना होता है तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे आपका सेल पॉइंटर आपका यहाँ पर है, वन नंबर में टू है, थ्री है, फोर है, ऐसे आपने किसी में आपको है, यदि रो यदि आपको कॉलम सेलेक्ट करना होगा, जैसे आपको सी कॉलम सेलेक्ट करना है तो सी में कहीं पर भी आपका सेल पॉइंटर होना चाहिए, और क्या करेंगे, कंट्रोल के साथ स्पेस बटन का आप यूज करते हैं तो वो कॉलम क्या होगा, वो सेलेक्ट हो जाएगा। रो सेलेक्ट करना होगा तो कंट्रोल के साथ स्पेस का ही आप यूज स्पेस यूज करेंगे तो क्या होगा, ये रो होगा, रो सेलेक्ट हो जाएगा। तो रो सेलेक्ट करने के लिए जिससे उसका डायरेक्शन भी हम लोग यूज करेंगे, जैसे आपको यहाँ पर अप एरो का यूज कर सकते हैं, या तो डाउन एरो का आप यूज कर सकते हैं, या तो आप जो है लेफ्ट का यूज कर सकते हैं, ठीक है, या लेफ्ट राइट एरो का आप यूज कर सकते हैं। उसके डायरेक्शन से आपका ये हमारा रो सिलेक्शन होगा, ठीक है। इसके बाद एट लास्ट में हम चलते हैं, कंट्रोल के साथ डब्ल्यू हम यूज करेंगे। कंट्रोल के साथ डब्ल्यू का मतलब होता है क्लोज विंडो, या तो आल्ट स्पेस सी भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं बंद करने के लिए, आल्ट स्पेस सी, ये भी क्या होता है, ये क्लोज विंडो होता है। या आल्ट के साथ F4 भी हम लोग यूज कर सकते हैं, आल्ट के साथ F4 भी आप हम लोग यूज करेंगे तभी भी विंडो क्लोज हो जाएगा। मीन्स कोई भी आपने एप्लीकेशन ओपन किया हुआ है उसको आपको क्लोज करना होगा, कंट्रोल डब्ल्यू से भी क्लोज हो जाएगा, आल्ट स्पेस सी दबाएंगे तभी क्लोज हो जाएगा, आल्ट के साथ साथ F4 button press करेंगे तभी भी विंडो क्लोज हो जाएगा। तो I hope जो है ये पूरा शॉर्टकट की आपके बारे में पूरा आपको समझ में आ गया होगा। और ये जो है ये सब सारी चीज़ें जो है आप अपनी कॉपी में इसको आप नोट कर लीजिए। और इसका, इसके पहले भी हमने एक वीडियो हमने आपको दिया था इस एक्सेल के शॉर्टकट की के बारे में, तो आपका first part and second part दोनों मिलकर जो है पूरा एक्सेल का पूरा शॉर्टकट की कंप्लीट हो गया है। यदि आप हमारे चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए और हमारे आने वाले हर एक वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। मैं मिलता हूं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।